दोस्तों अभी इस वीडियो में हम LCM of 8, 9, 12, 1, 5, 2, 0, 2, 5 numbers का फाइंड करना सीखेंगे। इस वीडियो को पूरा देखिए। अभी हम अपना Prime Factorization Method काम में लेने वाले हैं। देखिए Prime Factorization क्या होता है पहले आपको यह समझना ज़रूरी है। आपके देखिए जो प्राइम नंबर्स हैं यानी जो अभाज्य संख्या हैं, जब किसी नंबर को हम इसके फॉर्म में यानी इसके फैक्टर्स में तोड़ देते हैं तो उसका Prime Factorization कहलाता है। LCM के लिए हम Prime Factorization कुछ इस प्रकार से करते हैं, इन सबको एक साथ लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम अपनी शुरुआत करते हैं, आपका जो सबसे छोटा प्राइम नंबर है यानी टू से शुरुआत करनी है, ध्यान रखना हमेशा। तो टू से मैंने शुरुआत की, देखिए टू का डिवाइड किया, इसमें जा रहा है फोर टाइम, इसमें नहीं जा रहा है। डिवाइड करने का मतलब यहाँ पे आपका कंप्लीट डिवाइड जाना चाहिए। इसमें जैसे टू का डिवाइड करेंगे रिमाइंडर वन आ जाएगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अब मैं यहाँ पे मैं कर क्या रहा हूँ वो भी आपको थोड़ा एक के लिए बता देता हूँ। कितना फोर टाइम आ गया, जीरो आ गया। जितने टाइम आपका डिवाइड करने पर आ रहा है उसको यहाँ लिखते जाना है। जिसमें नहीं जा रहा है कंप्लीट डिवाइड उसको जैसा है वैसा लिख देना, जिसमें जा रहा है उसमें जितने टाइम जा रहा है उसको लिख देना है, ठीक है, ओके। बस यही यहाँ पे आपको तरीका ध्यान रखना है। अगेन टू का करते हैं तो टू टाइम चला गया। जब तक टू का जाएगा तब तक हम अगले पे नहीं जाएंगे, यह ध्यान रखना। अगेन टू का इसमें वन टाइम गया। अब यहाँ पे वन आ गया मतलब इसका आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया, इस लाइन का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। यहाँ आपका नाइन है, यहाँ थ्री है, यहाँ वन फाइव है, यहाँ फाइव है, यहाँ टू फाइव है। अब आगे आपका कौन है, टू का तो मामला कंप्लीट हो गया क्योंकि अब इन सब में टू का डिवाइड नहीं हो रहा है। आगे आपका बैठा हुआ है थ्री, थ्री से देखो डिवाइड होगा, ये होगा थ्री टाइम, ये वन टाइम, ये आपका फाइव टाइम, फाइव नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। अगेन देखो थ्री से डिवाइड होगा, ये वन टाइम, यहाँ पे वन है, यहाँ फाइव है, फाइव है और ये टू फाइव है। अब देखो आपका वन वन आ गया और ये आपका थ्री से जो बचा हुआ है ये डिवाइड नहीं हो रहा है, तो हम किसके पास जाएंगे आगे फाइव के साथ। ये फाइव से वन टाइम, ये भी फाइव से वन टाइम और ये फाइव से फाइव टाइम। ओके देखो अब फाइव का डिवाइड करते हैं तो यहाँ वन, यहाँ वन, यहाँ वन, यहाँ वन, यहाँ वन और ये भी आपका वन आ गया। जब वन वन आ गया मतलब प्रोसेस आपका कंप्लीट हो गया। अब LCM क्या है, यहाँ पर जो ये आपके फैक्टर्स निकल कर आए हैं इनका मल्टीप्लिकेशन। तो देखिए टू मल्टीप्लाई Two, three multiply three, five multiply five, इनका देखिए हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना ट्वेंटी फाइव का और ये कितना है फोर, कितना हंड्रेड आ गया, हंड्रेड का टू के साथ मल्टीप्लाई किया टू हंड्रेड, टू हंड्रेड का नाइन के साथ मल्टीप्लाई किया, ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ गया आपका अट्ठारह आ गया इनका मल्टीप्लाई, और पीछे दो जीरो तो ये दो जीरो लगा दें, तो LCM आपका कितना निकल कर आया है अठारह सौ निकल कर आया है। बस यही तो आपका सिंपल सा प्रोसेस है। ओके, छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अन्य वीडियो देखने हैं तो नीचे लिंक पड़ी है, जाकर देखो।